हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो आज हम लोग बात करते हैं Indian polity के कुछ क्वेश्चंस की, जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, ज़्यादातर एसएससी में पूछे गए हैं। इसमें पहला क्वेश्चन है, the name of the Lakshadweep, Minicoy and Amindivi island was changed to Lakshadweep by an act of parliament. कौन से एक्ट के तहत, मतलब किस ईयर में लक्षद्वीप और मिनिकॉय और एमिनीद्वीप आइलैंड को जोड़ के एक आइलैंड बना दिया गया था, उसका नाम था लक्षद्वीप। तो ये किया गया था 1973 में, 1973 में। तो और इसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा लक्षद्वीप के बारे में। तो ये ग्रुप ऑफ आइलैंड है एक, जो कि अरेबियन सी में पड़ता है, और ये सबसे छोटा यूटी है, मतलब यूनियन टेरिटरी सबसे छोटा है इंडिया में। इसकी एरिया है ओनली 32 स्क्वायर किलोमीटर, 32 स्क्वायर किलोमीटर है। और इसका ज्यूरिडिक्शन पड़ता है केरला हाई कोर्ट में, जैसे कोर्ट कोई केस होता है तो उसकी सुनवाई होगी केरला हाई कोर्ट में। उसके बाद यहाँ पे सबसे ज़्यादा मतलब मलयालम बोली जाती है भाषा, और यहाँ पे सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं इस्लाम, 96% इस्लाम से रहते हैं। और यहाँ पे प्रेसिडेंट होता है जो कि अपॉइंट करता है एक एडमिनिस्ट्रेटर को आर्टिकल 239 के तहत, मतलब दो सौ उनतालीस के तहत पावर होती है, तो वो अपॉइंट कर देता है, तो देखभाल करता है एडमिनिस्ट्रेटर होता है जो। उसके बाद तो इसका आंसर हो जाएगा डी, 1973। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सेकंड। सेकंड है, which state first adopted the Panchayati Raj in India 1959। Hindi में है कि कौन सा राज्य है जिसने एडॉप्ट किया था पंचायती राज भारत में उन्नीस सौ उनसठ में, कौन सा राज्य है ऐसा? तो ये राज्य है राजस्थान। इसने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को अपनाया था पंचायती राज। और वैसे ये सेवन तिहत्तर में संवैधानिक संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत लाया गया था, seventy third constitutional amendment act 1992। और ये राजस्थान का जिला है एक नागौर जिला, वहाँ पे सबसे पहले शुरू हुआ था। और ये कॉन्स्ट संविधान के पार्ट नंबर 9 में आता है, मतलब भाग 9 में। और इसमें जैसे कि एक कमेटी है, दो कमेटी हैं वैसे तो, एक है बलवंत राय मेहता कमेटी, जिसने जिसने मतलब उन्होंने कहा था कि ये थ्री टीयर सिस्टम है, जैसे सबसे नीचे लो लेवल पर आता है ग्राम पंचायत, उसके बाद ब्लॉक लेवल पर ब्लॉक पंचायत, क्षेत्र पंचायत हो जाएगा, और डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जिला पंचायत। लेकिन एक दूसरी कमेटी आई थी बाद में, अशोक मेहता कमेटी, उन्होंने इसको खारिज करके टू टीयर सिस्टम कहा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि एक मंडल पंचायत होगी और उससे ऊपर होगी जिला पंचायत। मंडल पंचायत में मतलब ग्रुप ऑफ विलेजेस, जैसे पंद्रह से बीस हज़ार की आबादी वाले लोग ग्रुप को मंडल पंचायत कहेंगे। उसके बाद दूसरे नंबर जो सेकंड हाईएस्ट होगी वो जिला पंचायत होगा लेवल पे।
तो ये अशोक मेहता कमेटी थी। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, राजस्थान। अब थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है who hosts the flag on Independence Day at Delhi Fort. मतलब इंडिपेंडेंस डे पे दिल्ली के किला पे कौन फ्लैग होस्ट करता है? तो स्वतंत्रता दिवस पे प्राइम मिनिस्टर हमेशा होस्ट करता है पंद्रह अगस्त को, और प्रेसिडेंट करता है रिपब्लिक डे पे हमेशा। जब छब्बीस जनवरी आती है तो वहाँ पे प्रेसिडेंट होस्ट करता है फ्लैग को। तो ये हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा सी, प्राइम मिनिस्टर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth, Abdul Kalam Azad became the president of India. मतलब अब्दुल कलाम आज़ाद कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे इंडिया के? तो ये थे एलेवेंथ नंबर के, ये एलेवेंथ नंबर थे, सी ऑप्शन होगा इसका। और तो नाइन्थ नंबर कौन थे? नाइन्थ नंबर थे शंकर दयाल शर्मा। और टेंथ नंबर के थे के आर नारायण, जो कि फर्स्ट दलित प्रेसिडेंट थे। उसके बाद ट्वेल्थ नंबर के, ट्वेल्थ नंबर के थे प्रतिभा पाटिल, जो कि first women of India president थी, पहली महिला राष्ट्रपति। उसके बाद थर्टीन देख लेते हैं, थर्टीन नंबर कौन होगा? थर्टीन थे जिनकी अभी डेथ हो गई कुछ महीने पहले, प्रणब मुखर्जी जी। और अभी प्रेजेंट टाइम पे फोर्टीन नंबर है रामनाथ कोविंद, जो कि बिहार के छब्बीसवें नंबर के गवर्नर भी रह चुके हैं। प्रेजेंट टाइम पे ये अभी प्रेसिडेंट हैं। तो इसका हो जाएगा सी ऑप्शन, एलेवेंथ नंबर के अब्दुल कलाम आज़ाद प्रेसिडेंट थे। उसके बाद अब फिफ्थ नंबर पे आते हैं question, who propose the preamble before the drafting committee of constitution. मतलब है कि जो प्रस्तावना होती है उसको किसने ड्राफ्ट किया था? तो इसका आंसर होगा जवाहरलाल नेहरू। मतलब जो ड्राफ्टिंग ड्राफ्टिंग कमेटी को हम लोग कहते हैं हिंदी में प्रारूप समिति, तो इसका आंसर जवाहरलाल नेहरू होगा। इन्होंने तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को ये प्रारूप समिति को मतलब दे दी थी प्रस्तावना, प्रियम्बल जिसे कहते हैं। उसके बाद इस पर आठ दिन तक विचार किया गया था, तेरह से उन्नीस दिसंबर तक। और बी ऑप्शन में बी आर अंबेडकर, तो बी आर अंबेडकर को तो ड्राफ्टिंग कमेटी का चेयरमैन कहते हैं, मतलब चेयरमैन थे ही वो। और सी ऑप्शन है B N Rao. B N Rao कौन होंगे? ये कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइजर थे असेंबली के, मतलब संवैधानिक सभा के एडवाइजर सलाहकार थे। तो इसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, जवाहरलाल नेहरू। उसके बाद नेक्स्ट है doctor B R Ambedkar considered as the heart and soul of the Indian constitution. तो ये, ये अंबेडकर जी ने कहा है कि हृदय और आत्मा ऑफ the Indian constitution, मतलब हृदय और आत्मा कौन से अनुच्छेद को कहा गया है? तो ये आर्टिकल थर्टी टू, आर्टिकल अनुच्छेद बत्तीस को कहा गया है, जिसे कहते हैं राष्ट्र राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़।
तो इसका आंसर हो जाएगा D option, right to constitutional remedies हो जाएगा। उसके बाद जैसे आ, आ, ए दिया ऑप्शन राइट टू इक्वालिटी, तो इसका आर्टिकल कौन सा था? फोर्टीन से एट्टीन नंबर तक समानता का अधिकार है, फंडामेंटल राइट ही है हम लोगों के मूल अधिकार। और बी ऑप्शन है राइट टू एजुकेशन, ये आता है आर्टिकल इक्यावन, और जिसमें छियासीवां वो हुआ था संशोधन 2002 में, उसमें सिक्स से फोर्टीन ईयर के बच्चों के लिए कंपलसरी थी मतलब education. It shall be the duty of every citizen of India to provide opportunity for education to his child between the age of six and fourteen year. तो ये मतलब हर एक पेरेंट्स की ड्यूटी है कि अपने बच्चों को एजुकेशन दिलवाएँ, मतलब भेजें स्कूल छः से चौदह वर्ष के बच्चों के लिए। और right to freedom of speech option है, तो ये आर्टिकल नाइनटीन में आता है, तो ये हो जाएगा। इसके बाद सेवेंथ क्वेश्चन है, सेवेंथ क्वेश्चन है सुप्रीम कोर्ट जज retire upon attaining the age of. तो सुप्रीम कोर्ट मतलब कितनी एज पे रिटायर होते हैं, तो इनकी एज होती है सिक्सटी फाइव ईयर, ये ऑप्शन हो जाएगा। और सिक्सटी टू ईयर होती है हाई कोर्ट के जज की, और सिक्सटी एट ईयर तो किसी की नहीं, सेवेंटी ईयर होती है जो भी लोकपाल मतलब बना है, जो कि इस टाइम फर्स्ट अभी पहले ही चल रहे हैं, पिनाकी चंद घोष, पी सी घोष। इनका टर्म होगा सत्तर साल, मतलब जब या तो सत्तर साल एज हो जाए इनकी, या फिर पाँच साल, पाँच साल तक टर्म रहेगा इनका, टेन्योर पाँच साल रहेगा। जैसे कि ये पैंसठ साल के हो गए हैं, उसके बाद पाँच साल तक ये मैक्सिमम रह पाएंगे, तो सत्तर वैसे भी हो जाएगी रिटायर होने की, तो ये हो जाएगा। सेवेंटी ईयर है, ये वाला क्वेश्चन पूछा गया बहुत बार। लोकपाल की हो जाएगी सेवेंटी ईयर रिटायरमेंट एज, और सिक्सटी फाइव तो सुप्रीम कोर्ट की जज की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eight, the concept of written constitution first born was. Question का मतलब है कि जो लिखित संविधान है उसका कॉन्सेप्ट कहाँ से आया सबसे पहले, तो इसका राइट आंसर यूएसए होगा। अब हम लोग मतलब देखते हैं रिटन कॉन्स्टिट्यूशन का मतलब क्या होता है। रिटन कॉन्स्टिट्यूशन मतलब होता है लिखित संविधान, लेकिन संविधान की भाषा में इसको कहेंगे कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन होगा जिसमें कोई भी संशोधन ना किया जा सके, अमेंडमेंट नहीं हो सके। जैसे कि यूएसए का है, उसमें संविधान के अंदर कोई भी संशोधन नहीं होगा, ना अभी तक हुआ है कोई।
और अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन कैसा होगा? जिसमें संविधान में संशोधन किया जा सके। और इंडिया का कैसा होगा फिर? इंडिया का होगा क्वाजी फेडरल, क्योंकि इंडिया को ना तो प्योरली रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है, ना ही प्योरली अनरिटन कॉन्स्टिट्यूशन है। क्योंकि at a time of emergency जब आपातकाल लगती है तो आर्टिकल ट्वेंटी और ट्वेंटी वन मतलब अनुच्छेद बीस और इक्कीस, इन दो आर्टिकल को छोड़ के बाकी सब सस्पेंड हो जाते हैं, लेकिन ये दो आर्टिकल सस्पेंड नहीं होते। तो इसका मतलब ये पूरी तरीके से रिटर्न भी नहीं है, इसलिए हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्वाजी फेडरल कहा जाता है। उसके बाद हम लोग देखते हैं जैसे और भी चीज़ें हैं जो कि बाहर से हम लोगों ने ली हैं, जैसे यूके से हम लोगों ने सिंगल सिटीजनशिप लिया है और पोस्ट ऑफ पीएम ये भी लिया, पार्लियामेंट्री टाइप ऑफ गवर्नमेंट ये भी लिया है। यूएसए से और क्या लिया है, एक तो रिटन कॉन्स्टिट्यूशन इंडिया में लिया गया है और फंडामेंटल राइट भी लिए गए, मूल अधिकार जिसे कहते हैं, और सुप्रीम कोर्ट और प्रस्तावना भी ली गई है अमेरिका से ही, प्रियम्बल जिसे कहते हैं। और फ्रांस से फ्रांस से कॉन्सेप्ट ऑफ रिपब्लिक का हम लोगों ने लिया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, बी ऑप्शन, यूएसए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, article 359 of the constitution authorizes the president of India to suspend the right to move any court for the enforcement of fundamental right during. कहने का मतलब है क्वेश्चन का कि राष्ट्रीय आपातकाल का कौन सा ऐसा आर्टिकल है जैसे कि जब कोई आपातकाल लगती है, जैसे राष्ट्रीय आपातकाल होगी, नेशनल इमरजेंसी, तो उस टाइम कौन सा फंडामेंटल राइट पर प्रभाव पड़ता है, तो वो कौन सा वर्णन करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, the article 359 of the constitution authorizes the president of India to suspend the right to move any court for the enforcement of fundamental right during. ये है कि कौन सा ऐसा समय होता है कि जिस टाइम कोई भी आपातकाल हो या फिर और कुछ हो तो उस टाइम फंडामेंटल राइट पर इन्फोर्स किया जाता है, तो उसका बर्डन कौन से किस चीज़ में होता है, तो उसका बर्डन मतलब होता है ये नेशनल इमरजेंसी में। तो आर्टिकल 359 यही कहता है कि ये राष्ट्रीय आपातकाल के मूल अधिकार पर पड़ने वाला प्रभाव का वर्णन इसमें दिया होता है आर्टिकल 359 में। तो राष्ट्रीय आपातकाल हो जाएगा नेशनल इमरजेंसी, इसका आंसर ए ऑप्शन।
उसके बाद नेक्स्ट है question question number ten which Indian state has a large number of Lok Sabha seat तो ये तो सबको ही पता होगा, सबसे ज़्यादा यूपी में है। यूपी के अंदर हैं एट्टी लोकसभा सीट और राज्यसभा सीट है थर्टी वन। अब ए ऑप्शन में है मध्य प्रदेश तो इसमें ट्वेंटी नाइन है लोकसभा सीट, उनतीस है और राज्यसभा सीट ग्यारह है, इलेवन। उसके बाद सी ऑप्शन है तमिलनाडु। तमिलनाडु में लोकसभा सीट है थर्टी नाइन, उनतालीस और राज्यसभा में एट्टीन, अठारह हो जाएँगे तमिलनाडु में राज्यसभा सीट। और डी ऑप्शन है राजस्थान। राजस्थान के अंदर है पच्चीस लोकसभा सीटें हैं, दस हैं राज्यसभा सीटें। तो सबसे ज़्यादा यूपी में हो जाएँगी। अस्सी और इकतीस, अस्सी हो जाएँगी लोकसभा की, इकतीस होंगी राज्यसभा की। तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है eleventh, which body framed the constitution of independent India. इसका मतलब है कि कौन सी बॉडी है जिसने कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम किया था। तो इसका आंसर ए हो जाएगा, ड्राफ्टिंग कमेटी है, जो कि जिसे हिंदी में कहते हैं प्रारूप समिति। तो इसका आंसर ए हो जाएगा, जिसके चेयरमैन थे बी आर अंबेडकर जी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the jurisdiction covering the Andaman and Nicobar island falls under the supervision of. ये क्वेश्चन है कि मतलब जो न्यायपालिका होती है, अंडमान निकोबार की जो न्यायपालिका है वो कौन से, कौन देखता है उसे, मतलब अंडर the supervision of. तो इसका हो जाएगा C option, a circuit bench of the Calcutta high Calcutta high court at Port Blair. तो अंडमान निकोबार की एक बेंच बैठती है पोर्ट ब्लेयर में, जो कि कलकत्ता हाई कोर्ट की है, मतलब कोलकाता की है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। कोलकाता हाई कोर्ट की एक बेंच बैठती है पोर्ट ब्लेयर के अंदर, पोर्ट ब्लेयर के अंदर, जो कि अंडमान निकोबार के सभी केसेस देखती है। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, monastic theory of sovereignty is sovereignty is stated by. तो मोनेस्टिक थ्योरी ऑफ सोवरेनिटी ये दी थी जॉन ऑस्टिन द्वारा, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। संप्रभुता का सिद्धांत, तो ये जॉन ऑस्टिन द्वारा दी गई थी। ये एक फिलोसफर थे, ब्रिटेन के थे। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, the strength of the constituent assembly after the withdrawal of the Muslim League was reduced to. मतलब कि जब पाकिस्तान अलग हो गया, मुस्लिम लीग मतलब अलग हो गई थी, तो उसके बाद कितने मेंबर बचे थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, मतलब विधान विधानसभा क्यों बोले हम, मतलब संवैधानिक सभा में कितने मेंबर बचे हुए थे। तो इसमें टोटल तो थे उस टाइम 389 थे, तीन सौ नवासी, जिसमें 208 तो थे आईएनसी के, 73 सीटें थी ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की, जो ए I am L कहते जिसे। तो उसे इसको अलग होने के बाद दो सौ निन्यानवे मेंबर बचे हुए थे, मतलब टोटल तीन सौ नवासी थे।
जिसमें दो सौ बानवे थी जो कि रिप्रेजेंट करते थे प्रोविंसेस को, प्रांत जैसे कहते थे पहले, और तिरानवे रिप्रेजेंट करते थे प्रिंसली स्टेट जिसे देसी रियासत कहते, और चार थे चीफ कमिश्नरी प्रोविंस के, जैसे दिल्ली, अजमेर हो गया और कुर्ग था और ब्रिटेन, बलूचिस्तान। तो ये टोटल मिला के दो सौ निन्यानवे बचे थे जब मुस्लिम लीग अलग हो गई थी। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। उसके बाद फिफ्टींथ क्वेश्चन है, when was the Rashtriya Swayamsevak Sangh build, जिसे आरएसएस भी कहते हैं। तो ये सत्ताईस सितंबर 1925 को बना था, मतलब फाउंडेशन हुई थी इसकी। और ये इसके फाउंडर थे संस्थापक के बी हेडगेवार, और इस टाइम प्रेजेंट टाइम पे चीफ है इनके मोहन भागवत जी, और इसका हेडक्वार्टर है नागपुर के अंदर महाराष्ट्र में। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, who was the first Indian president to fly in combat aircraft. तो इसका आंसर हो जाएगा ए पी जे अब्दुल कलाम। इन्होंने सबसे पहले मतलब राष्ट्रपति के तौर पे as a post of president, first Indian president थे जिन्होंने एयरक्राफ्ट उड़ाया था मतलब। तो ये हो जाएंगे ए पी जे अब्दुल कलाम। इसका आंसर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, maximum gap between the two session of parliament. Parliament के दो सेशन के बीच कितना मैक्सिमम गैप हो सकता है? तो ये सिक्स मंथ हो सकता है मैक्सिमम। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, which article of the Constitution of India gives precedence to constitution provision over the law made by the union parliament slash state legislature. तो इसका क्वेश्चन कहने का मतलब है कि ऐसा कौन सा आर्टिकल है जो कि प्री कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ को बताता है, जैसे कि संविधान बनने से पहले भी कुछ नियम थे जो कि इस टाइम उन्हें नल कर दिया, वॉइड कर दिया गया, जो माने नहीं जा रहे। जैसे कि जैसे कि अपना कॉन्स्टिट्यूशन जो कि छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को एक्ट हुआ था, मतलब ऑपरेशनल में आ गया था, उससे पहले कुछ नियम बने हुए थे। जैसे एग्जांपल नाइनटीन थर्टी का एजुकेशन एक लॉ एक्ट था, उसमें मतलब जैसे था कि चेयरमैन कैसे सेलेक्ट होगा और what amount of fund that can be allocated और एज ग्रुप क्या होगा। उसी में था कि एक पर्टिकुलर क्लास के बच्चे यहाँ नहीं पढ़ेंगे। तो ये वाला तो नाइनटीन थर्टी में था, लेकिन अभी जब नाइनटीन फिफ्टी के बाद जब कॉन्स्टिट्यूशन बना उसके बाद ये वाला वॉइड कर दिया गया, क्योंकि ये ख़त्म कर दिया गया, उसमें हटा दिया गया, तो ये वॉइड हो जाएगा। तो ये चीज़ है आर्टिकल थर्टीन में दिया हुआ है।
उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty, the first general election under the Indian constitution were held. Bharat में पहले जनरल इलेक्शन कब हुए थे? तो ये 1952 में हुए थे, आफ्टर द इंडिपेंडेंस। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। उसके बाद है the name of the Lakshadweep, Minicoy and Amindivi island, ये तो रिपीट हो गया, तो इसका तो वही होगा 1973 हो जाएगा, D option. The constitution of India is, Bharat का संविधान है ये कैसा है, बहुत ही मतलब कठोर है या थोड़ा नर्म है? तो ये पार्टली रिजिड और पार्टली फ्लेक्सिबल है, ये दोनों तरीका का है। कभी-कभी कोई ज़्यादा खतरनाक कांड कर देता है उसके लिए बहुत ही रिजिड हो जाएगा, जैसे कि ये निर्भया केस हुआ 2012 में, तो उन लोगों को भी फांसी हुई थी चारों को, तो ये एक तरीके के रिजिड हो गया, कहीं कहीं पे फ्लेक्सिबल भी है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है 23, who among the following can dismiss governor of state from his office. मतलब गवर्नर को कौन हटा सकता है उसकी पोस्ट से? तो इसका तो आंसर प्रेसिडेंट होगा, राष्ट्रपति के पास पावर होती वही हटा सकता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है who was the first female to become the governor of an Indian state. Bharat की पहली गवर्नर महिला कौन थी? तो ये तो सरोजिनी नायडू हो जाएंगी, इसकी सी ऑप्शन होगा, सी हो जाएगा इसका। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है how many years are Lok Sabha election conducted, after how many years, मतलब कितने साल बाद लोकसभा के इलेक्शन कंडक्ट किए जाते हैं? तो ये हर पाँच साल बाद होते हैं, एवरी फाइव ईयर। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, एवरी फाइव ईयर। तो ये हम लोगों के थे ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से एवरी क्वेश्चन आस्क ना previous year exam like SSC और रेलवे, ये सब में पूछा गया है। तो ये हम लोग ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन थे। बाकी हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे बात करेंगे, तब तक के लिए थैंक यू।